जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 26 मई 2021 को लगने वाले चंद्र ग्रहण के बारे में कि इस चंद्र ग्रहण का समय क्या रहेगा, इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल लगेगा या फिर नहीं लगेगा, क्या इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल भारत में माना जाएगा या नहीं, और सूतक काल का समय क्या रहेगा। इसके अलावा हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि ये ग्रहण कहां-कहां दिखाई देगा, क्या ये भारत में दिखाई देगा या फिर नहीं। इसके अलावा हम जानेंगे कि इस चंद्र ग्रहण में गर्भवती महिलाओं को क्या सावधानी चाहिए, उन्हें इस समय क्या करना चाहिए और क्या नहीं। ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में प्राप्त होंगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें और साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, वैशाख माह की पूर्णिमा के दिन बुधवार को साल का पहला ग्रहण लगने वाला है, जो कि चंद्र ग्रहण होगा, जो 26 मई को लगेगा और इसके ठीक 15 दिन बाद अगले महीने 10 जून को सूर्य ग्रहण भी लगेगा। आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र में चंद्र ग्रहण को अशुभ घटना के रूप में देखा जाता है। चंद्र ग्रहण के दौरान चंद्रमा पीड़ित हो जाता है। इस समय चंद्रमा की शक्ति एक प्रकार से क्षीण हो जाती है, इसीलिए इस दौरान कई कार्यों को वर्जित माना गया है, खास तौर पर शुभ कार्यों को। दोस्तों, चंद्र ग्रहण एक खगोलीय घटना है। जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के मध्य में आ जाती है तब चंद्र ग्रहण होता है। आपको बता दें कि 26 मई को लगने वाला चंद्र ग्रहण खग्रास चंद्र ग्रहण है। इसमें पृथ्वी चंद्रमा को पूरी तरह से ढक लेगी, लेकिन यह चंद्र ग्रहण भारत में उपछाया चंद्र ग्रहण के रूप में दिखाई देगा। दोस्तों, उपछाया चंद्र ग्रहण तब लगता है जब चंद्रमा पृथ्वी की वास्तविक छाया में प्रवेश ना करके उसकी उपछाया से ही निकल जाता है। इस स्थिति में चंद्रमा पर सिर्फ एक धुंध परत नजर आती है। इस घटना के दौरान चांद के आकार पर कोई भी असर नहीं पड़ता है, बल्कि इस ग्रहण को नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता है। दोस्तों, 26 मई को लगने वाला चंद्र ग्रहण वृश्चिक राशि और अनुराधा नक्षत्र में लगने जा रहा है।
जिसके कारण वृश्चिक राशि और अनुराधा नक्षत्र वालों को विशेष सावधानी बरतने की जरूरत होगी। यह चंद्र ग्रहण आपके लिए कष्टकारी रहेगा। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए चंद्रमा से संबंधित मंत्रों का जाप करना चाहिए। इस दौरान चंद्रमा के बीज मंत्र का जाप करने से ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बचा जा सकता है और इसके अलावा चंद्र यंत्र की पूजा करने से भी चंद्र ग्रहण के अशुभ प्रभावों से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के दौरान कुछ नियमों का पालन करना बेहद जरूरी होता है, क्योंकि चंद्र ग्रहण का प्रभाव हर किसी के जीवन पर पड़ता है, खासकर गर्भवती महिलाओं को इस समय विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है, क्योंकि ग्रहण का सीधा प्रभाव गर्भ में पल रहे शिशु पर पड़ता है। इसलिए चंद्र ग्रहण के समय गर्भवती महिला को चांद की रोशनी में नहीं जाना चाहिए। अपने गर्भ में ग्रहण की छाया न पड़ने दें। इसके अलावा ग्रहण शुरू होने से पहले अपने पेट पर गेरू का लेप अवश्य कर लें। साथ ही थोड़ा सा गंगा जल भी पी लें। इससे ग्रहण की निगेटिविटी से आप एकदम सुरक्षित रहेंगी। दोस्तों, ग्रहण के समय गर्भवती महिला को ज़्यादा से ज़्यादा भगवान का ध्यान करना चाहिए। आपको धार्मिक ग्रंथ पढ़ना चाहिए। आपको ग्रहण भी देखना नहीं चाहिए और ग्रहण के समय आप किसी बात की टेंशन भी ना लें, क्रोध ना करें और झुककर कोई भी काम ना करें और भूल कर भी ग्रहण के समय चाकू, कैंची, सुई या किसी भी तरह की नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल ना करें। और इसके अलावा चंद्र ग्रहण के समय सभी लोगों को कुछ खास बातों का ध्यान भी अवश्य रखना चाहिए, क्योंकि चंद्र ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव सभी लोगों के जीवन में देखने को मिलता है। ध्यान रखें कि चंद्र ग्रहण के समय बालों में तेल लगाना, भोजन करना, पानी पीना, सोना, बाल खींचना आदि मना होता है। इस दौरान कपड़ा धोना, बर्तन धोना, खाना बनाना, ताला खोलना और दंत मंजन करने की भी मनाही होती है। इसके अलावा ग्रहण के समय बाल काटना, नाखून काटना आदि कार्य वर्जित होते हैं। ग्रहण के समय क्रोध भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण के समय पत्ते, तिनके, लकड़ी, फूल आदि भी ना तोड़ें। और अगर आप बीमार हैं, बुजुर्ग हैं या बच्चे हैं या गर्भवती महिला हैं और आपको ग्रहण के समय कुछ खाने पीने की आवश्यकता पड़ती है तो आप ग्रहण शुरू होने से पहले अपने खाने व पीने वाले पानी में तुलसी या कुसा डाल लें। इससे वह पानी व अन्न दूषित नहीं होता है व ग्रहण की निगेटिविटी से एकदम सुरक्षित रहेगा।
और इसके अलावा चंद्र ग्रहण के समय कोई भी शुभ कार्य ना करें और ग्रहण के समय भगवान का नाम लें, मंत्र जाप करें और ग्रहण समाप्त होने के बाद गंगा जल डालकर स्नान अवश्य कर लें। साथ ही अपने पूरे घर में व अपने पूजा घर में भी गंगा जल छिड़क कर उसे भी शुद्ध कर लें। इसके बाद किसी ज़रूरतमंद को अपनी इच्छा के अनुसार दान भी अवश्य करें। इससे आपको पुण्य फल की प्राप्ति होगी। तो चलिए अब जानते हैं कि 26 मई 2021 को लगने वाला चंद्र ग्रहण किस समय दिखाई देगा। तो आपको बता दें कि भारतीय समय के अनुसार यह चंद्र ग्रहण 26 मई की दोपहर को दो बजकर सत्रह मिनट पर शुरू होगा और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति 26 मई की शाम को सात बजकर उन्नीस मिनट पर हो जाएगी। कुल मिलाकर देखें तो यह चंद्र ग्रहण लगभग पाँच घंटे चलेगा। चलिए अब बात करते हैं कि यह चंद्र ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा। तो आपको बता दें कि यह चंद्र ग्रहण दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, अंटार्कटिका, दक्षिणी पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, चीन, रूस, Japan, Brazil, Canada, Bangladesh, Sri Lanka, Mongolia, Indonesia, Philippines, Singapore, South Korea, Burma, Prashant महासागर और हिंद महासागर में दिखाई देगा। लेकिन यह चंद्र ग्रहण संपूर्ण भारत में नहीं देखा जा सकेगा, क्योंकि ग्रहण का आरंभ जब होगा तब उस समय भारत में दिन निकला होगा। ऐसे में कुछ क्षेत्रों में ग्रस्तोदय के रूप में इस ग्रहण को देखा जा सकेगा। 26 मई को लगने वाला चंद्र ग्रहण भारत के पूर्वी क्षेत्रों में ही देखा जा सकेगा। भारत में यह चंद्र ग्रहण सिर्फ अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, पूर्वी उड़ीसा में देखा जा सकेगा। चूँकि यह चंद्र ग्रहण संपूर्ण भारत में नहीं देखा जा सकेगा, इसीलिए इसके सूतक का विचार भी संपूर्ण भारत में नहीं होगा। जिन स्थानों पर यह चंद्र ग्रहण दिखेगा, बस वहीं पर इसके सूतक का विचार किया जाएगा। यानी भारत के पूर्वी क्षेत्रों में ही केवल ग्रहण का सूतक मान्य होगा, या जिन देशों में यह चंद्र ग्रहण दिखाई दे रहा है वहां पर भी इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल माना जाएगा। चंद्र ग्रहण शुरू होने के 9 घंटे पहले ही सूतक काल शुरू हो जाता है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल 26 मई की सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट पर शुरू होगा, जो कि चंद्र ग्रहण की समाप्ति यानी कि 26 मई की शाम को सात बजकर उन्नीस मिनट पर ही समाप्त होगा।
आपको बता दें कि सूतक काल में घरों के मंदिर और पूजा स्थल में पर्दा डाल दिया जाता है और भगवान को स्पर्श भी नहीं किया जाता है। इसके साथ ही मंदिरों में भी पूजा पाठ के कार्य भी नहीं किए जाते हैं और उसके बाद ग्रहण समाप्त होने पर मंदिर की साफ सफाई और गंगा जल से शुद्धि करने के बाद ही पूजा के कार्य फिर से आरंभ करना चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।